Welcome to Sinha Commerce Classes. क्या आप Nalanda Open University के BCom पार्ट 1 के स्टूडेंट्स हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। आज के इस वीडियो में मैं आपको Nalanda Open University annual examination 2020 BCom honours part 1 paper 1 financial accounting में जो आपका क्वेश्चन नंबर 10 न्यूमेरिकल पूछा गया था उसको क्या करूंगा अभी मैं आपको सॉल्व करके बताऊंगा। एक्चुअली होता क्या है कि नालंदा ओपन यूनिवर्सिटीज़ का जो आपका एग्जाम्स होता है उसमें प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन जनरली पूछा जाता है। प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन या उसी के जैसा ही क्वेश्चन क्या होता है आपके एग्जामिनेशंस में आता है। तो मैक्सिमम स्टूडेंट्स, बहुत सारे स्टूडेंट्स मैसेजेस कर रहे थे कि सर आप प्रीवियस ईयर का जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन है उसका क्या करें, सॉल्यूशंस बनाएं, राइट। तो उन्हीं के रिक्वेस्ट पे बोले या ऑर्डर पे बोले मैं सॉल्यूशंस क्या कर रहा हूँ आपका बना रहा हूँ। अभी तक मैंने 2020 का 3 न्यूमेरिकल क्वेश्चंस का सॉल्यूशंस बना के आपका वीडियोस क्या किया है अपलोड कर दिया है। जब आप Sinha Commerce Classes चैनल पे जाएंगे वहाँ पे आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगा आपका Nalanda Open University में, उसमें वो सारे वीडियोस क्या है आपका अवेलेबल है। अगर आपने नहीं देखा है तो जाके क्या करेंगे देख लेंगे। आज हम लोग बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 10 और ये जो क्वेश्चन नंबर 10 है रॉयल्टी अकाउंट से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है आपका? रॉयल्टी अकाउंट से। जो आपका चैप्टर है financial accounting BCom part 1 में, उससे क्या है आपका ये रिलेटेड है। ठीक है, मैंने आपके सुविधा के लिए क्वेश्चंस लिख दिया है और उसके बाद क्या बनाऊंगा मैं आपका सॉल्यूशन, राइट। और देखिए मैं बार बार बोलता हूं कि क्वेश्चंस आपसे तभी सॉल्व हो पाएगा जब आप क्वेश्चंस को अच्छे ढंग से क्या करेंगे समझ जाएंगे कि आखिर क्वेश्चंस का मैसेज क्या दे रहा है। एक्चुअली होता क्या है, मैं देखता हूं स्टूडेंट्स लोग क्या करते हैं, जल्दी से क्वेश्चंस पढ़ते हैं, सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं, उनसे क्या होता है कुछ गलती हो जाता है, कुछ इन्फॉर्मेशन मिसिंग हो जाता है, जिसके कारण क्वेश्चंस आपका सही ढंग से सॉल्व हो पाता नहीं है। तो सबसे पहला हम लोग का ऑब्जेक्ट रहेगा कि क्वेश्चंस को अच्छे ढंग से पढ़ के समझेंगे कि आखिर क्वेश्चंस बोल क्या रहा है, क्वेश्चंस में बनाना क्या है, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। देखिए बोलता क्या है आपका question number 10, on 1 January 2012 Bengal Colliery Company Limited took a piece of land on lease. बोलता क्या है कि आपका 1 जनवरी 2012 को बंगाल कोलरी कंपनी लिमिटेड क्या किया है, took a piece of land, एक जमीन का टुकड़ा क्या किया है, लीज पे लिया है, राइट। मिनिमम रेंट कितना है आपका, minimum rent was fixed at 4000 in first year, यानी पहला साल फर्स्ट ईयर जो आपका मिनिमम रेंट कितना आपका डिसाइड हुआ आपका 4000। और मिनिमम रेंट को ही हम लोग डेड रेंट के नाम से भी क्या करते हैं जानते हैं। तो मिनिमम रेंट बोले या डेड रेंट बोले, बात बिल्कुल क्या है आपका बराबर। तो पहला साल मिनिमम रेंट कितना तय हुआ आपका 4000। फिर बोलता क्या है 8000 In second year, और सेकेंड ईयर में मिनिमम रेंट कितना आपका चेंज हो गया, 4000 से कितना हो गया 8000, ठीक है। एंड आपका 6000 पर एनम बोलता है क्या, सब्सिक्वेंट ईयर्स, यानी आने वाले साल में आपका जो मिनिमम रेंट होगा वो कितना होगा आपका 6000। यानी कहने का मतलब है पहला साल आपका था 4000, सेकेंड ईयर आपका 8000 और आने वाले साल में कितना हो गया आपका 6000, ठीक है। उसके बाद बोलता क्या है, रॉयल्टी वाज 80 पैसा पर टन। रॉयल्टी जो है ना वो 80 पैसा पर टन है, रुपीज नहीं है, पैसा है, 80 पैसा पर टन, ठीक है। उसके बाद बोलता क्या है, short workings could be recouped only over the first 3 years of the lease। देखिए यहीं पे आपको देखना पड़ेगा, अगर आपके एग्जामिनेशन में रॉयल्टी से रिलेटेड क्वेश्चंस आता है तो सबसे पहले आप देखेंगे कि रिकूपडिंग का क्या पावर है, यानी आपका लेसर के तरफ से लेसी को रिकूपडिंग का क्या पावर दिया गया है, पहला 3 साल, पहला 4 साल या आने वाला 2 साल, आने वाला 3 साल। तो रिकूपडिंग का, रिकूप्ड का कंडीशंस अच्छे ढंग से समझेंगे। यहीं पे क्या होता है, मेन होता है। तो इसमें क्या बोलता है कि अगर किसी साल शॉर्ट वर्किंग हुआ है तो आपका क्या बोलता है, first 3 years of the lease, यानी आपका जिस साल लीज लिया गया उसके 3 साल तक अगर कोई शॉर्ट वर्किंग प्रीवियस वाले साल में हुआ है तो उसको आप क्या कर सकते हैं, रिकूप कर सकते हैं। एक बार फिर से बोल रहा हूँ, रिकूप का कंडीशन अच्छे ढंग से क्या करेंगे, समझेंगे, ठीक है। तो समझ गए। उसके बाद बोलता है आउटपुट वाज एज फॉलो। बोलता है आउटपुट क्या क्या है, सुन लीजिए, मैंने यहाँ पे लिखा, देखिए ईयर्स और टन्स है। 2012 में 4000 टन्स का आउटपुट हुआ है, 2013 में 9000 टन्स का आउटपुट हुआ है, 2014 में 10,000 आपका टन्स का आउटपुट हुआ है, 2015 में 12,000 टन्स का क्या हुआ है आपका आउटपुट हुआ है। यानी 4 साल का आपका डेटा दिए हुए हैं। और देखिए बनाना क्या है, pass journal entries in the books of Bengal Colliery Limited. किसके बुक्स में आपको सिर्फ जर्नल एंट्रीज पास करना है, बंगाल कोलरी लिमिटेड। तो इस क्वेश्चन में तो जर्नल एंट्रीज है, राइट। हो सके आपको नेसेसरी अकाउंट्स भी बोल सकता है बनाने के लिए। अब मेरे बात को ध्यान सुनिए, मैं बार बार बोलता हूं, मैं दो तरह के स्टूडेंट्स को लेके चल रहा हूं, ठीक है। एक वो स्टूडेंट्स जिनको पहले से पता है कि रॉयल्टी अकाउंट किसे कहते हैं, राइट, रॉयल्टी क्या होता है, मिनिमम रेंट, आपका short working, short working recouped, lessor, lessee, आपका ये सब क्या होता है, पहले से उनको ये सारे वर्ड्स का क्लैरिफिकेशन है। एनालिटिकल टेबल भी वो बनाने के लिए जानते हैं, जर्नल आपका in the books of lessor, आपका journal entries in the books of आपका लेसी, और उसके बाद necessary accounts in the books of lessor, necessary accounts in the books of आपका लेसी, वो सब पहले से जानते हैं। कुछ क्वेश्चंस भी क्या किया उन्होंने पहले से सॉल्व किया है, तो पहले से अगर उनके पास इंफॉर्मेशन है तो अभी मैं बनाऊंगा वो सारी बातें तुरंत वो समझ जाएंगे। लेकिन मान लेते हैं दूसरा तरह का स्टूडेंट्स जो रॉयल्टी अकाउंट के बारे में जानता ही नहीं है, वो ये भी नहीं जानता है कि रॉयल्टी किसे कहते हैं, तो बनाना तो क्वेश्चन सॉल्व करना तो बहुत दूर की बात होगा, राइट। तो उनके लिए क्या करूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं रॉयल्टी अकाउंट का प्लेलिस्ट का लिंक क्या करूंगा, डाल दूंगा, राइट। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, रॉयल्टी अकाउंट का जो प्लेलिस्ट का लिंक्स है और उसमें जो भी मैंने लिखा है, जो भी आपका वीडियोस अवेलेबल है, सारा वीडियोस क्या करेंगे आप देख लेंगे। उसके बाद जब ये क्वेश्चन आप देखेंगे तो आपको सारी बातें समझ में आ जाएंगे, राइट। आशा करता हूँ मेरी बातों को आप समझ गए होंगे। तो देखिए, सबसे पहला जो रॉयल्टी में जो आपका इंपॉर्टेंट वर्क होता है, काम होता है, एनालिटिकल टेबल बनाना, राइट। एनालिटिकल टेबल बना लिए, इसका मतलब समझ लीजिए कि 70% काम हो गया, राइट। अब एनालिटिकल टेबल कैसे बनता है? एनालिटिकल टेबल में आपका जनरली 8 कॉलम्स होता है। कितने कॉलम्स होते हैं आपका? 8। कभी कभी 9 भी होता है, कभी कभी 7 भी होता है। आप ये मान के चले कि एनालिटिकल टेबल में मैक्सिमम कॉलम्स का संख्या कितना होता है आपका? 8। देखिए मैंने पहले से बनाया है एनालिटिकल टेबल और क्या लिखा है सुन लीजिए। ईयर, इसमें ईयर लिखेंगे, इसमें आउटपुट टन आउटपुट लिखेंगे, रॉयल्टीज एट रेट ऑफ क्या था 80 पैसा आपका पर टन वो है। उसके बाद क्या है, मिनिमम रेंट है, फिर क्या है शॉर्ट वर्किंग, फिर short working recouped, amount paid to landlord और unrecouped short working transfer to profit and loss account. यानी जनरली ये आपका 8 कॉलम्स होगा। तो अभी हम क्या करेंगे, ये जो इन्फॉर्मेशन है इसके साथ आप क्या बनाएंगे, एनालिटिकल टेबल, राइट। और उसके बाद बनाएंगे journal entries in the books of lessee. किसके बुक्स में? लेसी। लेसी कौन है आपका? बंगाल कोलरी लिमिटेड, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, एकदम सिंपल है। सबसे पहले देखिए ईयर, ईयर कौन है? 2012। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे हम लोग, 2012, राइट, 2012। उसके बाद बोलता है क्या, टन्स, आउटपुट कितना है आपका 4000 टन्स, तो यहाँ पर कितना लिख देंगे हम लोग, 4000 टन्स। उसके बाद बोलता है 80 पैसा पर टन, तो हम लोग क्या करेंगे, 4000 है, राइट, आपका कितना हुआ 4000, ठीक है। 4000 को 80 पैसा से क्या करेंगे, गुना करेंगे, तो कितना आया 3200। कितना आया आपका 3200, 3200, ठीक है। उसके बाद देखिए पहला साल जो मिनिमम रेंट कितना था आपका 4000, कितना था आपका 4000, राइट। तो 4000 लिख दिए। तो आप बताइए मिनिमम रेंट 4000 और रॉयल्टी कितना है 3200, तो शॉर्ट वर्किंग हो गया कितना आपका 800। शॉर्ट वर्किंग कितना हो गया आपका 800। मिनिमम रेंट था 4000, राइट, और आपका रॉयल्टी कितना था 3200। 4000 या 4000 से ज़्यादा रहता तो शॉर्ट वर्किंग नहीं आता, लेकिन 4000 से कम गया तो जितना कमेगा वो क्या कहलाएगा आपका शॉर्ट वर्किंग। तो शॉर्ट वर्किंग कितना हो गया आपका 800, ठीक है। उसके बाद बोलता है शॉर्ट वर्किंग रिकूप्ड, तो अभी तो होगा नहीं, लेकिन अमाउंट पेड टू लैंडलॉर्ड, जो आपका लेसर है, जो आपका लैंडलॉर्ड है, वो कितना लेगा आपका 4000 लेगा या 3200 लेगा? मिनिमम रेंट जितना रहेगा उतना लेगा, ठीक है। तो कितना हो जाएगा आपका 4000। हाँ, मिनिमम रेट से ज्यादा रहता तो ज्यादा लेता, लेकिन आपका मिनिमम रेंट कितना 4000, तो 4000 लेगा, ठीक है। और अभी unrecouped short working transfer to PL account, तो अभी तो कुछ नहीं होगा जी, अभी 3 साल का मेरे को दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद पहला साल का हो गया। अब बात करते हैं कितना 2013 का, ठीक है। 2013 में जो आपका कितना है 9000, कितना है आउटपुट 9000, तो 9000 और गुना कितना कर दें 80 पैसा, राइट। तो कितना आ जाएगा 7200, कितना आ जाएगा आपका 7200। इसको थोड़ा ठीक से लिख देते हैं ना, कितना आ गया मेरा 7200, राइट, कितना आ गया 7200। लेकिन आपका बोलता क्या है, फर्स्ट ईयर तो 4000 था, राइट, सेकेंड ईयर कितना था आपका 8000। मिनिमम रेट हर साल चेंज हो रहा है, राइट, तो कितना हो गया मिनिमम रेंट आपका 8000। अब बताइए royalty minimum rate, sorry minimum rent है 8000 और रॉयल्टी कितना है 7200। फिर आपका शॉर्ट वर्किंग हो गया आपका 8000 और कितना 7200, यानी फिर कितना हो गया आपका 800, राइट। यानी पहला साल भी आपका कितना था 800 शॉर्ट वर्किंग था और सेकंड ईयर भी शॉर्ट वर्किंग कितना हो गया मेरा 800, ठीक है जी। चलिए उसके बाद देखिए शॉर्ट वर्किंग रिकूप तो अभी होगा नहीं। अब बताइए मिनिमम रेंट आपका 8000 है, रॉयल्टी 7200 है, तो जो लैंडलॉर्ड है, जो लेसर है, वो कितना लेगा, 7200 लेगा या 8000? वो 8000 लेगा जी। कितना लेगा आपका 8000 आपको पेड करना पड़ेगा। और अभी तो आपका शॉर्ट वर्किंग का 3 साल का केस है, देखेंगे 3 साल में अगर रिकूप नहीं हो पाएगा तब हम लोग क्या करेंगे, अनरिकूप्ड शॉर्ट वर्किंग ट्रांसफर कर देंगे कहाँ, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। तो 2013 हो गया। अब हम लोग बात करते हैं कितना का, 2014 का, ठीक है। कितना आपका 10,000, कितना है 10,000। तो 10,000 को क्या करेंगे, 80 से गुना करेंगे, 0.80 से, तो 8,000 आएगा। कितना आएगा 8,000, ठीक है। अब देखिए थर्ड ईयर जो आपका था कितना था 6,000, मतलब आने वाले साल में आपका कितना चलेगा आपका 6,000। तो यहाँ पर कितना लिख देंगे हम लोग 6,000, ठीक है। तो अब बताइए मिनिमम रेंट कितना था 6,000 और रॉयल्टी कितना हुआ 8,000। क्या शॉर्ट वर्किंग हुआ? नहीं हुआ। यहाँ पे मिनिमम रेट से रॉयल्टी क्या है, ज़्यादा है, तो शॉर्ट वर्किंग नहीं हुआ। अब बोलता क्या था यहाँ पे देखिए कि रॉयल्टी वाज 80 पैसा, short workings could be recouped only over the first 3 years, यानी पहला 3 साल। तो पहला 3 साल ही ना हो गया आपका, देख लीजिए आपका 12, 13 और 14। तो आपका अगर किसी 12, 13, 14 में फर्स्ट 3 इयर्स अगर सरप्लस हुआ है, तो अगर कोई शॉर्ट वर्किंग हुआ है तो उसको हम लोग रिकूप्ड कर सकते हैं। तो ये दोनों मेरा क्या था, शॉर्ट वर्किंग था ना, ये दोनों मेरा क्या था, शॉर्ट वर्किंग। और देखिए सरप्लस हुआ कितना, ये भी देख लीजिए आपका 6000 है, राइट, और रॉयल्टी कितना 8000, तो आपका सरप्लस कितना हो गया 2000, कितना हो गया 2000। और यहाँ पे दोनों को मिलाएंगे तो मात्र कितना 1600 है ना। तो अब बताइए पूरा 16 का 1600 क्या हो जाएगा, रिकूप्ड हो जाएगा, क्योंकि मेरे पास सरप्लस पे मेरे पास अमाउंट कितना है 2000, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करते हैं, शॉर्ट वर्किंग रिकूप्ड कितना कर देंगे 1600, कितना कर देंगे 1600, यानी ये भी आपका रिकूप्ड हो गया और ये भी क्या हो गया मेरा रिकूप्ड हो गया। अभी भी मेरे पास 400 रुपया क्या सरप्लस है, तो यहाँ पे पेमेंट कितना लेगा देख लीजिए आपका 6000 और कितना बचा हुआ है मेरे पास 400, तो टोटल कितना लेगा ये आपका 6400, यानी अमाउंट पेड टू लैंडलॉर्ड कितना होगा 6400। और ये जो था आपका शॉर्ट वर्किंग मेरा क्या हो गया, रिकूप्ड हो गया ना, तो अब हम किसी तरह का ट्रांसफर करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपका शॉर्ट वर्किंग रिकूप्ड नहीं हो पाता थर्ड साल में, तो जितना नहीं रिकूप्ड हो पाता वो कहाँ ट्रांसफर हो जाता आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। तो आप समझ गए होंगे, 6000 था, 8000, 2000 सरप्लस हुआ, 2000 में से 1600 रिकूप्ड कर दिए, राइट। तो मेरे को बचा कितना, तो 8000 में मेरा कितना चला गया 1600, तो फाइनली 6400 कौन ले लेगा मेरा अमाउंट पेड टू लैंडलॉर्ड, ठीक है जी, ये हो गया। अब उसके बाद देख लीजिए कितना बोलता है 2000 कितना है आपका 15, 2015 में बोलता है कितना है 12,000 टन है, कितना है आपका 12,000, ठीक है। तो कितना हो गया 12,000 और गुना कितना कर दे हम लोग 80, राइट। तो कितना आ गया 9,600, कितना आ गया 9,600, ठीक है। और आपका क्या बोलता है मिनिमम रेंट कितना था आपका 6,000, मिनिमम रेंट कितना होगा आपका 6,000, क्योंकि आने वाले साल में 6,000 है। तो बताइए यहाँ पर भी ज़्यादा हो गया ना, तो शॉर्ट वर्किंग भी नहीं हो पाएगा, रिकूप तो मैंने कर ही दिया। अब देखिए यहाँ पे अमाउंट पेड टू लैंडलॉर्ड कितना लेगा 9,600, कितना लेगा 9,600, राइट। और यहाँ पे किसी तरह का कुछ भी आपका पीएल अकाउंट में नहीं जाएगा। तो इस तरह से जो आपका एनालिटिकल टेबल था मैंने बना के क्या किया, तैयार कर दिया, ठीक है। इसको क्या करते हैं, मिटा देते हैं, इसको मैं समझाने के लिए क्या किया था, लिखा था, ठीक है। अब एनालिटिकल टेबल के बाद आपका बोलता है बंगाल कोली कंपनी लिमिटेड के बुक्स में आप क्या पास कीजिए, जर्नल एंट्रीज, यानी आपका लेसी के बुक्स में, किसके बुक्स में, लेसी के बुक्स में। तो चलिए तुरंत जर्नल एंट्रीज पास करेंगे, लेकिन अभी तक मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर देंगे, चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, तो आपका बेल आइकन हिट करके ऑल कर देंगे। इससे क्या होगा, कोई भी वीडियोस मैं अपलोड करूंगा उसका सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, राइट। इसका क्या करें, आप स्क्रीनशॉट ले लें, राइट। हम मान के चलते इसका क्या किया होगा, आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब हम तुरंत आपका बंगाल कोलरी कंपनी के बुक्स में हम आपको क्या पास करके दिखाएंगे, जर्नल एंट्रीज, राइट। अब हम लोग journal entries in the books of lessee के बुक्स में क्या करेंगे, जर्नल एंट्रीज पास करेंगे, राइट। हमने क्या लिखा, सबसे पहले क्या लिखेंगे, journal entry in the books of आपका बंगाल कोलरी लिमिटेड। उसके बाद कितने कॉलम्स बनाएंगे, 5 कॉलम्स। याद रखिएगा आप जब जर्नल एंट्रीज पास कीजिएगा तो जर्नल का जो 5 कॉलम्स है, date, particulars, LF, amount debit, amount credit, वो 5 कॉलम्स में क्या करेंगे आप, जर्नल एंट्रीज पास करेंगे, राइट। नरेशन वगैरह के साथ अच्छे ढंग से, तो मार्क्स क्या होगा, ज़्यादा आपको मिलेगा। अभी मैं आपको क्या करता हूँ, इसी तरह से जर्नल एंट्रीज पास करके दिखाता हूँ। सबसे पहले 2012 ले लिए, राइट। 2012 का जो आपका एंट्री हो जाएगा, सबसे पहला जो एंट्री होगा क्या बोलता है आपका, देख लीजिए आपका शॉर्ट वर्किंग हुआ है ना, तो आपका पहला एंट्री क्या हो जाएगा, आपका पहला एंट्री जो होगा आपका रॉयल्टी क्या होगा, आपका रॉयल्टी अकाउंट क्या होगा, डेबिट, राइट, क्या होगा, रॉयल्टी अकाउंट डेबिट। फिर शॉर्ट वर्किंग है ना, तो फिर आपका क्या होगा, शॉर्ट वर्किंग्स अकाउंट क्या होगा आपका, डेबिट। और पैसा कौन लेगा आपका, लैंडलॉर्ड। लैंडलॉर्ड बोले चाहे लेसर बोले, बात क्या है आपका बराबर। तो लैंडलॉर्ड का नाम नहीं दिया हुआ है तो हम लोग क्या करेंगे, इसी तरह से लिख देंगे आपका नाम, आपका लैंडलॉर्ड अकाउंट। एंट्री क्या बनेगा, royalty account debit, short workings account debit to क्या हो जाएगा मेरा लैंडलॉर्ड्स अकाउंट, ठीक है। तो देखिए रॉयल्टी कितना हो गया आपका, देख लीजिए रॉयल्टी कितना हो गया 3200, राइट, रॉयल्टी कितना हो गया 3200। उसके बाद शॉर्ट वर्किंग कितना हुआ आपका 800, कितना हुआ 800। और फाइनली लैंडलॉर्ड आपसे कितना लेगा 4000, वो 4000 लेगा आपका। 4000, 8000, 6000, 6000 से कम रहेगा तो कम नहीं लेगा, वो क्या लेगा आपका इतना लेगा मिनिमम रेंट, और ज़्यादा रहेगा तो ज़्यादा लेगा, सीधा सा बात है, ठीक है। तो पहला एंट्री हो गया। उसके बाद देख लीजिए इसको हम लोग पहला एंट्री बोल सकते हैं। उसके बाद कौन सा एंट्री करते हैं हम लोग, दूसरा। अब क्या होगा आपका, यहाँ पे royalty account debit, short working account debit to landlord. अब लैंडलॉर्ड को क्या करेंगे, पेमेंट कर देंगे। अब हम लोग क्या करेंगे, लैंडलॉर्ड्स को क्या करेंगे, पेमेंट करेंगे। तो लैंडलॉर्ड्स अकाउंट डेबिट और बैंक से ही पेमेंट कर देते हैं, राइट। जनरली अब आपका बैंक से ही यूज होता है। तो कितना लैंडलॉर्ड लेगा आपका 4000, कितना लेगा 4000, कितना लेगा आपका 4000, ठीक है जी। उसके बाद आपका जो रॉयल्टी है उसको हम लोग कहाँ ट्रांसफर कर देंगे, रॉयल्टी को कहाँ ट्रांसफर कर देंगे हम लोग, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। तो यहाँ पे खाता खोलेंगे कौन सा, profit and loss account debit, और टू क्या लिखेंगे हम लोग, टू क्या लिखेंगे हम लोग, रॉयल्टी अकाउंट। टू क्या लिखेंगे हम लोग, रॉयल्टी अकाउंट, ठीक है। Profit and loss account debit to क्या लिखेंगे, रॉयल्टी अकाउंट। रॉयल्टी देखिए 3200 से खोला था ना, तो कितना लिख दिए 3200, और यहाँ भी कितना लिख दिए हम लोग 3200। इस तरह से आपका 2012 का एंट्री क्या हो गया आपका कंप्लीट, राइट। यहाँ पे हम लोग करते हैं 2013 का, किससे करते हैं हम लोग, 2013 का एंट्री करते हैं पहला, ठीक है। अब देखिए 2013 में क्या हुआ, फिर से क्या है, शॉर्ट वर्किंग है, फिर से क्या है, शॉर्ट वर्किंग है। तो फिर से आपका एंट्री वही होगा, क्या होगा देख लीजिए, आपका होगा रॉयल्टी अकाउंट, रॉयल्टी अकाउंट क्या होगा डेबिट, फिर क्या होगा आपका शॉर्ट वर्किंग्स क्या होगा आपका, शॉर्ट वर्किंग्स अकाउंट क्या होगा, डेबिट, और टू कौन है आपका हो जाएगा लैंडलॉर्ड, टू क्या होगा आपका लैंडलॉर्ड्स अकाउंट, राइट, टू क्या होगा आपका लैंडलॉर्ड्स अकाउंट, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपका कितना कितना होगा, रॉयल्टी में कितना हो जाएगा 7200, रॉयल्टी में कितना हो जाएगा आपका 7200, ठीक है। उसके बाद शॉर्ट वर्किंग में कितना है आपका 800, शॉर्ट वर्किंग में 800, और आपका जो लैंडलॉर्ड है वो कितना हो जाएगा आपका 8000, कितना हो जाएगा आपका 8000। तो आपका कितना हो गया एंट्री देख लीजिए, रॉयल्टी अकाउंट डेबिट 7200, राइट, उसके बाद मिनिमम रेंट कितना हो गया 800, और फाइनली लैंडलॉर्ड कितना लेगा आपका 8000। तो ये भी हो गया। अभी तो रिकूपरिंग का कंडीशन नहीं है क्योंकि आपका सरप्लस हुआ नहीं है। तो चलिए हम लोग लैंडलॉर्ड को क्या करें, पेमेंट कर देते हैं। तो हो जाएगा क्या, लैंडलॉर्ड्स अकाउंट क्या हो जाएगा डेबिट, और टू क्या होगा मेरा bank account, right, landlord account debit to क्या होगा मेरा बैंक अकाउंट। तो यहाँ पे कितना पेमेंट करना लैंडलॉर्ड को 8000, कितना 8000, यहाँ भी कितना हो गया मेरा 8000। अब हम लोग थर्ड वाला एंट्री में क्या करेंगे, 2013 में जो रॉयल्टी है ना उसको ट्रांसफर कर देंगे कहाँ, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे हम लोग, यहाँ पे लिखेंगे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट क्या होगा debit, profit and loss account क्या होगा डेबिट हो जाएगा, और टू क्या होगा मेरा रॉयल्टी अकाउंट, ठीक है। Profit and loss account debit to क्या होगा मेरा रॉयल्टी अकाउंट। रॉयल्टी कितना था आपका 7200, तो 7200, ये भी कितना लिख देंगे 7200। तो इस तरह से मेरा 2012 2013 का जर्नल एंट्रीज हो गया। अब हम आपको 2014 2015 का करके बताएंगे। आप क्या करें, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लें। अब हम आपको 2014 और 2015 का जर्नल एंट्रीज करके बताएंगे। तो 2014 लिख दिए एंट्री नंबर फर्स्ट। अब देखिए इसमें क्या है, इसमें क्या हुआ, सरप्लस हुआ है। क्या हुआ, सरप्लस। देखिए मैं आपको समझाता हूँ कैसे एंट्री करेंगे। सबसे पहले क्या लिखेंगे हम लोग, रॉयल्टी, राइट, रॉयल्टी अकाउंट क्या लिखेंगे डेबिट, राइट। उसके बाद क्या लिखेंगे टू लैंडलॉर्ड, राइट, टू क्या लिखेंगे हम लोग लैंडलॉर्ड्स अकाउंट, ठीक है। क्या लिखेंगे सबसे पहले रॉयल्टी अकाउंट डेबिट टू क्या लिखेंगे लैंडलॉर्ड्स। अब आप बोलेंगे सर शॉर्ट वर्किंग 2014 में शॉर्ट वर्किंग हुआ नहीं है इसलिए उसका खाता ओपन नहीं करेंगे। तो देखिए आपका 2014 में मिनिमम रेंट कितना था 6000, लेकिन रॉयल्टी कितना हुआ 8000। तो ज़्यादा रहेगा मिनिमम रेंट से तो ज़्यादा लेगा लैंडलॉर्ड, याद रखिएगा।
तो कितना हो गया आपका 8000, और ये भी कितना हो गया मेरा 8000। अब बोलता क्या है कि अगर किसी साल फर्स्ट 3 इयर्स, यानी फर्स्ट 3 इयर्स ही ना होगा 12, 13, 14, तो बोलता है फर्स्ट 3 इयर्स अगर किसी साल शॉर्ट वर्किंग हुआ है और सरप्लस भी हुआ है तो शॉर्ट वर्किंग वाला अमाउंट आप क्या कर सकते हैं, सरप्लस से राइट ऑफ कर सकते हैं, रिकूप कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे सरप्लस कितना हुआ 6000 है, राइट, रॉयल्टी कितना हुआ 8000, 2000 सरप्लस हुआ, और यहाँ पे रिकूप करना सिर्फ कितना है 1600, ठीक है जी, 1600 मेरा क्या हो जाएगा, रिकूप्ड हो जाएगा। रिकूप्ड हो जाएगा तो उसका एंट्री क्या करेंगे, ध्यान से देखिए, आपका लैंडलॉर्ड को पैसा कम देना पड़ेगा ना, तो क्रेडिट किए थे ना, तो कम करना है तो यहाँ पर क्या कर देंगे डेबिट, क्या कर देंगे डेबिट। तो क्या लिखेंगे आपका लैंडलॉर्ड्स अकाउंट डेबिट और टू क्या लिखेंगे शॉर्ट वर्किंग। जो शॉर्ट वर्किंग वहां पे डेबिट किए थे ना 2012-13 में, तो क्रेडिट करके वो खाता क्या करेंगे क्लोज कर देंगे, क्योंकि मेरा आपका शॉर्ट वर्किंग रिकूप्ड हो रहा है और पूरा का पूरा हो रहा है, ठीक है। तो आपका कितना हो जाएगा यहाँ पे 1600, राइट, एक ही बार में कर देंगे 1600, 800 800 कितना हो गया 1600। तो आपका क्या हो गया, किस चीज़ का हुआ, रिकूप्ड का हुआ। अब एक एंट्री और लिखेंगे, किस चीज़ का, लैंडलॉर्ड को पेमेंट करेंगे, तो लैंडलॉर्ड को पेमेंट करेंगे, लैंडलॉर्ड को पेमेंट करेंगे तो क्या लिखेंगे लैंडलॉर्ड अकाउंट डेबिट टू क्या लिखेंगे आपका bank account, right, landlord account debit to क्या लिखेंगे बैंक अकाउंट। अब यहाँ पे समझिएगा आपका 8000 था, राइट, 8000 में 1600 क्या हो गया आपका रिकूप्ड हो गया, तो फाइनली लैंडलॉर्ड को कितना पेमेंट करना पड़ेगा 6400। तो यहाँ पर कितना लिखेंगे हम लोग 6400, यहाँ भी कितना लिखेंगे हम लोग 6400, ठीक है जी। अब देखिए एक एंट्री इसमें और हो जाएगा, राइट, एक एंट्री किस इसका होगा, रॉयल्टी अकाउंट को क्या करेंगे क्लोज कर देंगे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफर करके, तो एंट्री क्या हो जाएगा profit and loss account debit और टू क्या हो जाएगा मेरा रॉयल्टी अकाउंट, टू क्या हो जाएगा मेरा रॉयल्टी अकाउंट। देखिए कितना 8000, जितना से ओपन करेंगे उतना ही से क्लोज करना पड़ेगा, याद रखिएगा। तो इस तरह से आपका 2014 में भी क्या हो गया, एंट्री हो गया। जनरली बाकी सब एंट्री वही वाला था, बस एक ठो किस चीज़ का मैंने किया है रिकूप्ड का। रिकूप्ड का एंट्री क्या हो जाएगा आपका landlord's account debit to short workings. आप चाहें तो ये दोनों को आप कंपाउंड एंट्री करके भी बना सकते हैं, लेकिन मेरा यह मानना है कि ऐसे बनाएंगे तो आपको ज़्यादा क्लियर कॉन्सेप्ट होगा, ठीक है। अब बात करते हैं कितने का, 2015 का, ये लास्ट है आपका 2015 का, ठीक है। 2015 में देखिए आपका सबसे पहले क्या होगा, आपका मिनिमम रेट है 6000 और रॉयल्टी कितना है 9600, यानी शॉर्ट वर्किंग नहीं हुआ है। तो एंट्री क्या हो जाएगा आपका रॉयल्टी अकाउंट डेबिट, क्या होगा आपका रॉयल्टी अकाउंट डेबिट टू क्या होगा आपका landlord's account, right. Royalty account debit to क्या होगा आपका लैंडलॉर्ड्स अकाउंट। तो कितना देंगे, 6000 देंगे या 9600? 9600 लेगा, ठीक है। तो आपका कितना हो जाएगा 9600, और यहाँ भी कितना लिख देंगे 9600, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, लैंडलॉर्ड को क्या करेंगे, पेमेंट करेंगे। चलिए लैंडलॉर्ड को पेमेंट करते हैं। तो एंट्री क्या हो जाएगा, लैंडलॉर्ड्स अकाउंट डेबिट और टू क्या हो जाएगा मेरा बैंक अकाउंट। क्या हो जाएगा, landlords account debit to bank account. कितना है आपका 9600, ये भी कितना हो जाएगा 9600, ठीक है। अब हम लोग थर्ड वाला एंट्री क्या करेंगे, पास करेंगे। जो रॉयल्टी है उसको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफर करके खाता क्या कर देंगे, क्लोज। तो यहाँ पे एंट्री हो जाएगा आपका profit and loss account debit और टू क्या हो जाएगा मेरा आपका रॉयल्टी अकाउंट। टू क्या हो जाएगा मेरा रॉयल्टी अकाउंट। कितना से देख लीजिए 9600, जितना से खोलेंगे उतना ही से क्लोज किया जाएगा। तो इस तरह से 2015 का भी क्या किया मैंने, आपका इंटरेस्ट पास कर दिया। एक बार फिर से बोल रहा हूँ, आप जो जर्नल का कॉलम्स होता है, जर्नल का जो फॉर्मेट्स होता है, 5 कॉलम्स होता है, date particular, LF, amount debit, amount credit, उसमें क्या करेंगे सुंदर ढंग से आप क्या करेंगे एंट्री पास करेंगे। इसका क्या करें आप स्क्रीनशॉट ले लें, राइट। हम मान के चलते इसका क्या करेंगे, आप स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब 2020 का सारे क्वेश्चंस, 4 नॉमेरिकल क्वेश्चंस था जिसका मैंने सॉल्यूशंस क्या किया, बना दिया। अब नेक्स्ट वाले वीडियोस में जो भी आपका 2018 2019 का मैं नॉमेरिकल क्वेश्चंस क्या करूंगा, सॉल्व करते चला जाऊंगा। तो आज का वीडियो एंड करता हूं। Thank you.